ओम द्राम द्रीम द्रोम च शुक्राय नमः। जिन मनुष्यों की कुंडली में शुक्र ग्रह खराब हो या शुक्र सूर्य के साथ बैठ जाए या शुक्र चंद्र के साथ बैठ जाए या शुक्र जो है सूर्य व चंद्रमा के साथ एक साथ भी बैठ सकता है तो उसे शुक्र पीड़ित व्यक्ति कहा जाता है। और जिस मनुष्य का शुक्र पीड़ित होता है उसके जीवन में सुख की कमी होती है, धन की कमी होती है, आर्थिक स्थिति उसकी खराब अवश्य होती है। तो अपनी कुंडली चेक करवाएँ कि क्या शुक्र खराब तो नहीं है जिसकी वजह से आपके यहाँ बरकत नहीं होती हो, धन की कमी हमेशा बनी रहती हो। तो ऐसे मनुष्य को महीने में एक बार शुक्ल पक्ष की अष्टमी के दिन कन्या पूजन करना चाहिए। और यदि आसपास कहीं पर लक्ष्मी नारायण का मंदिर हो तो वहाँ पर जाकर के कमल का पुष्प उपलब्ध हो तो वो चढ़ाएं, नहीं हो तो गुलाब का पुष्प चढ़ा दें और इत्र अवश्य चढ़ाएं उन्हें, मिश्री, ड्राई फ्रूट और कुमकुम, ये तीनों अवश्य चढ़ाना चाहिए। और शुक्रवार का व्रत उपवास अवश्य रखना चाहिए, चाहे स्त्री हो या पुरुष हो, तो धीरे धीरे शुक्र ठीक हो सकता है। अन्यथा जिंदगी भर आपके दाम्पत्य सुख में भी कमी रहेगी और धन में भी कमी रहेगी। यानी सीधी सीधी बात है, शुक्र कमजोर का मतलब है लक्ष्मी कमजोर होना और घर की पत्नी जो होती, धर्म पत्नी होती है, वह लक्ष्मी रूपा होती है, उसके भी स्वास्थ्य में खराबी आ सकती है या फिर उसका सुख आप नहीं भोग पाएंगे। इसलिए शुक्र को हमेशा मजबूत करके रखना चाहिए। यदि किसी मनुष्य की पत्रिका में शुक्र कमजोर हो और शुक्र को मजबूत करवाना चाहता हो तो शुक्र के जो नक्षत्र होते हैं उनमें पूजा पाठ करें, जप तप करें, हवन करें। खीर से हवन किया जाता है शुक्र का, और दान धर्म करें। यदि आप खुद स्वयं आकर के हमारे यहाँ पे यदि करना चाहते हो तो यहाँ पर भी ये शुक्र की शांति कराई जाती है और शुक्र से संबंधित अनुष्ठान किया जाता है। देव राधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल से आप ये काम करवा सकते हैं। Nine eight nine three one two eight zero four seven और seven six four nine eight six two seven one two पर संपर्क कर लें, केवल व्हाट्सएप के माध्यम से, और आप स्वयं अपने हाथों से अनुष्ठान करें, जप करवाएं, दान धर्म दें, ताकि आपका शुक्र अच्छा हो सके और आप पारिवारिक जीवन शांति से गुजार सकें और धन की कमी आपको न हो। जय माता दी, जय माँ कामाख्या। ओम द्राम द्रीम द्रोम से शुक्राय नमः।